Hello friends, my name is Dharmendra Verma और आप देख रहे हैं Verma Technical Learning. आज का हमारा टॉपिक है भारत सामान्य ज्ञान, जो कि पार्ट थ्री है। इससे पहले मैंने पार्ट वन और पार्ट टू बनाया है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, भारत डायनामाइट लिमिटेड केंद्र कहाँ है? हैदराबाद, कोलकाता, चेन्नई, छत्तीसगढ़। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हैदराबाद। भारत डायनामाइट लिमिटेड केंद्र कहाँ स्थित है? हैदराबाद में। सेकंड हमारा एग्जाम्पल है, भारत में यूरेनियम खाद्यान्न कहाँ स्थित है? खेतड़ी, अल्लाय, जादूगोड़ा, सिंहभूर। तो इसका सही आंसर है जादूगोड़ा। भारत में यूरेनियम खाद्यान्न कहाँ स्थित है? जादूगोड़ा। नेक्स्ट है, भारत में नगरीय केंद्र की वर्गीकरण संख्या है चार छः आठ दस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा छः। भारत में नगरीय केंद्रों की वर्गीकृत संख्या है छः। भारत में निम्नलिखित उद्यानों में से किस उद्यानों में सार्वजनिक क्षेत्रों में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है? उर्वरक उद्यान, रंग रोगन उद्यान, लौह इस्पात उद्यान और चौथा है दवा व रसायन उद्यान उद्योग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लौह इस्पात उद्या उद्योग। भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से किस उद्योगों में सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है? नेक्स्ट है, भारत इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? 1961 में, 1974 में, 1988 में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1974 में। भारत में किस उद्योग में सर्वाधिक लोग कार्यरत हैं? जूट उद्योग में, कपड़ा उद्योग में, चीनी उद्योग में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कपड़ा उद्योग में भारत में उद्योग में सर्वाधिक लोग कार्यरत है। नेक्स्ट है, भारत में सीमेंट उत्पादन में अग्रणी राज्य है राजस्थान, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा राजस्थान में। भारत में कागज उद्योग का प्रथम सफल कारखाना सन उन्नीस सौ नवासी में निम्न में से किस स्थान पर लगाया गया? सिरमपुर, बिलीगंज, लखनऊ, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है लखनऊ। भारत में किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी कहा जाता है? बंगलोर, झारखंड, कानपुर, चेन्नई। तो इसका सही आंसर है बंगलोर। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम सूती कपड़े का कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? चेन्नई, छत्तीसगढ़, मुंबई, कोलकाता। तो इसका सही आंसर है मुंबई।
भारत का प्रथम स्टील प्रोजेक्ट शहर स्थापित किया गया भिलाई, जमशेदपुर, कोबारो, कोलकाता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जमशेदपुर। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है, भारतीय रेल को कितने क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? नौ, ग्यारह, चौदह, सोलह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सोलह। भारत में कितने प्रकार के रेल मार्ग हैं? दो, तीन, चार, पाँच। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन। भारत में कितने प्रकार के रेल मार्ग है? तीन प्रकार के। भारत में बड़े बंदरगाहों की संख्या कितनी है? आठ, बारह, पंद्रह, सत्रह। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पंद्रह। भारत का चौदह चालीस प्रतिशत सड़क परिवहन होता है। राजमार्गीय मार्ग से, राष्ट्रीय राजमार्ग से, ग्रामीण सड़कों से और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग से भारत का चालीस सड़क, चालीस परसेंट सड़क परिवहन होता है। नेक्स्ट है, भारत में पहली बार जनगणना कब शुरू हुई थी? 1861 में, 1872 में, 1886 में, 1899 में। तो इसका सही आंसर है 1872 में भारत में पहली बार जनगणना शुरू हुई थी। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के सबसे बड़े देशों में भारत का कौन सा स्थान है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चौथा। तो इसका सही आंसर है द्वितीय। जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के सबसे बड़े देशों में गिनती की जाती है द्वितीय भारत को। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है, भारत का सर्वाधिक नगरीकरण वाला राज्य है महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात, पश्चिम बंगाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोवा। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है, भारत में सबसे कम लिंगानुपात वाला देश है निंगलिंगी, हरियाणा, मिजोरम, राजस्थान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हरियाणा। भारत में सबसे कम लिंगानुपात राज्य है। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? बिहार, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक। तो इसका सही आंसर है केरल। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है गोंड, भील, संभाल, भाड़ू। तो इसका सही आंसर है गोंड। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है गोंड।
भारत के राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा एक गुण सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य को इंगित करते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश और राजस्थान। भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्राह्मी। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है, भारत में एसटीडी सेवा की सुविधा किस वर्ष हुई है? 1950, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ बहत्तर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1960। भारत एशिया के किस भाग का हिस्सा है? पूर्वोत्तर एशिया, उत्तरी एशिया, मध्य एशिया और दक्षिण एशिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दक्षिण एशिया। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम निगमीकृत मुख्यालय बंदरगाह है न्हावा सेवा, पारादीप, एन्नोर, दाहेज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एन्नोर। नेक्स्ट है, भारत का सबसे गहरा तथा स्थलबद्ध सुरक्षित बंदरगाह कौन सा है? विशाखापट्टनम। भारत का सबसे गहरा तथा स्थलबद्ध सुरक्षित बंदरगाह कौन सा है? विशाखापट्टनम, पारादीप, मुंबई, कांगड़ा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विशाखापट्टनम। भारत में कितने जलमार्ग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में अनुसूचित किए जा चुके हैं? दो, तीन, चार, छः। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चार। विश्व की विशालम सड़क प्रणालियों में भारत ला स्थान है प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो इसका सही आंसर है द्वितीय। भारत में कुल यात्री परिवहन सड़क परिवहन का योगदान कितना है? बीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, पचहत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट। तो इसका सही आंसर है अस्सी परसेंट। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? N H one, N H seven, H H सोलह, एन एच चौबीस। तो इसका सही आंसर है एन एच सात। भारत में सबसे बड़ी तेल शोधनशाला कहाँ स्थित है? बरौनी, जामनगर, कोयली, मुंबई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जामनगर। पवन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पांचवा स्थान है। भारत में जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल है मेघालय में, असम राज्य में, पश्चिम बंगाल राज्य में, बिहार राज्य में। तो इसका सही आंसर है पश्चिम बंगाल राज्य में।
बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में, गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। भारत के उत्तरी मैदान में किस मिट्टी का विस्तार अधिकतम है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, लैटेराइट मिट्टी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जलोढ़ मिट्टी। वह प्रथम राष्ट्रीय पार्क कौन सा है जिसे भारत में सर्वप्रथम स्थापित किया गया? Corbett national park, Bandipur national park, Periyar national park, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कार्बेट नेशनल पार्क। भारतीय डंडे कहाँ पाए जाते हैं? कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, गिर वन अभयारण्य, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, कांजीरंगा अभयारण्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कांजीरंगा अभयारण्य। भारत का सर्वाधिक नगरीकरण वाला राज्य है महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, पश्चिम बंगाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोवा। भारत में किस शिलाशय सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भीमबेटका। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित किस राज्य की सीमा नेपाल से मिलती है? अरुणाचल प्रदेश की, सिक्किम की, मणिपुर की, पंजाब की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्किम की। जून से सितंबर के बीच भारत में कौन सी ऋतु रहती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वर्षा ऋतु। नेक्स्ट है, भारत का सबसे प्राचीन भूखंड है तटीय भाग, उत्तर का पर्वतीय भाग, प्रायद्वीप पठार, गंगा का मैदान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रायद्वीप पठार भारत का सबसे प्राचीन भूखंड है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी चोटी भारत में स्थित नहीं है? K two, Kanchenjunga, Mount Everest, Nanda Devi. Next है माउंट एवरेस्ट। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है, इनमें कौन केरल को तमिलनाडु से मिलता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पालघाट। भारत के अधिक अक्षांश विस्तार में लगभग कितनी डिग्री का अंतर है? 20 डिग्री, 30 डिग्री, 35 डिग्री, 40 डिग्री। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 30 डिग्री। भारत के देशांतीय विस्तार में लगभग कितनी डिग्री का अंतर है? 20 डिग्री, 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री। तो इसका सही आंसर है 30 डिग्री। भारतीय रंगमंच में यौनिका पदार्थ का आरंभ किसने किया?
पार्थियोनी ने, शकों ने, यून यूनानिकों ने और कुषाणों ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यून यूनानियों ने। नेक्स्ट है, भारत में स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई? शक, कुषाण, यूनानी, पार्थियन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यूनानी।